नमस्कार आप देख रहे हैं गुड़ लग टुड़े आपके साथ मैं हूँ सुनीता रायश शर्मा और आज स्टूडियो में हमारे साथ मौझूद हैं पंडित श्यलेंद्र पांटे पंडित जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका नमस्कार तो आज की इस खास एपिसोड में हम बात करेंगे अहोई अश्टमी वृत की जिसे करने से आपकी संतान का कल्यान होगा लेकिन अहोई अश्टमी व्रत की महिमा क्या है और इस व्रत को करने में कौन-कौन सी साफधानिया बरतनी चाहिए ये भी हम आपको बताएंगे साथी साथ वो महा उपाए भी बताएंगे जिसे अपना कर आप बड़ी से बड़ी परिक्षा में सफलता पा सकेंगे तो चलिए शोकी करते हैं शुरुवात और सबसे पहले देते हैं गुड़लक मंत्र बात करते हैं गुड़लक मंत्र की modern fashion के जमाने में और आजकल के जमाने में लोग अपने घरों में पूजा का अस्थान नहीं बन वाते या पूजा बाट नहीं करते? तो शास्त्र क्या कहता है? जिन घरों में पूजा अस्थान नहीं होता, जिन घरों में नियमित रूप से पूजा उपासना नहीं होती, ऐसे घर में रहने वाले लोगों के जीवन में आकस्मिक समस्या जरूर आती है 24 घंटे में अगर आप 24 मिनट भी इश्वर के लिए नहीं निकाल पा रहें, तो कश्ट में आने पर आपको इश्वर के पास जाने का कोई अधिकार नहीं है इसलिए जिस घर में पूजा उपासना नहीं होती, इश्वर की आराधना नहीं होती, ऐसे घरों में समस्यायक कभी भी समात नहीं होती जिहां इसलिए कहते हैं ना कि इश्वर पर आस्था रखिए उन्हें याद करते रहिए तो चलिए इस उपाई को आप जरूर अपनाईए इस बात को ध्यान में रखते हुए आज के पंचांग के बारे में पंडित जी से जानते हैं बात करते हैं पंचांग की दिनांक 28 अक्टूबर 2021 दिन ब्रिहस्पतीवार तिथी है कार्तिक कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथी दोपहर के 12 बच के 49 मिनट तक नक्षत्र है पुनरवसू नक्षत्र सुबह के 9 बच कर 42 मिनट तक चंद्रमा करक राशी में संचरण कर रहे हैं राहुकाल का समय दोपहर के 1 बच के 30 मिनट से तकरीबन 3 बजे तक दक्षड दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासी पीली सरसों खाकर और भगवान का समरण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे जिहां तो आप भी अगर कहीं जा रहे हैं तो इन बातों का जरूर आप ध्यान रखें अब आगे बढ़ते हुए हम जान लेते हैं पंडिची से अघोई अश्टमी वरत के बारे में पंडिची सबसे पहले इसके महत्व को हम समझना चाहेंगे की अश्टमी को अहोई अश्टमी का पर्व होता है इस दिन अहोई माता की पूजा की जाती है जिन्हें आप सामान्यता पार्वती माता समझे क्योंकि जो हर हैं जो शिव हैं वो जगत पिता हैं और मापारवती को जगत माता माना जाता है तो अहोई माता दरअसल मापारवती का ही एक स्वरूप है अहोई अश्टमी के दिन महिलाएं वरत रखकर अपने संतान की रक्षा के लिए और उसकी लंबी आयू के लिए प्राथना करती हैं जिन लोगों को संतान नहीं हो पा रही हो उनके लिए भी ये वरत विशेश है विशेश लाबकारी है और जिन महिलाओं की संतान की आयू कम होती हो संतान दिरगायू ना होती हो या गर्भ में ही नश्ट हो जाती हो उन महिलाओं के लिए भी वरत शुभकारी है अगर अहोई अश्टमी के दिन विशेश प्रियोग किये जाए तो संतान प्राप्ती की, संतान उन्नती की, संतान के कल्यान की मनोकामना पूरी होती है और ये जो उपवास है, ये जो पूजा विधान है, ये आयू कारक भी है और सौभाग कारक भी है यानि महिलाओं अपनी संतान के लिए ये उपवास रखती हैं, पूजा करती हैं ताकि संतान के जीवन के हर बाधा दूर हो अब आप यह मस समझें कि संतान का मतलब केवल पुत्र के लिए रखती है पुत्रिया भी उतनी ही मुल्यवान संतान है इसलिए पुत्रियों के लिए भी रखा जाएगा इस बार अहोई अश्टमी पर्व के जो संयोग की स्थिती बन रही है वो बन रही है 28 अक्टूबर को फिलाल भाग्य फल की बात कर लेते हैं तो मेश व्रिशप और मिथुन राशी का क्या है दैनिक राशी फल जानते हैं पंटित्ची से बात कर लेते हैं मेश राशी की अपने स्वास्थ का आपको बहुत ध्यान रखना है खासतोर से खान पान से दिक्कत नहों इसमें सावधानी रखिएगा पैसे का नुकसान हो सकता है धन की हानी हो सकती है सावधान रहें और बेहतर होगा कि आपका गुडलक बढ़े आपकी मुश्किले कम हो इसके लिए आप केले का दान कर दीजिएगा शुबरंग होगा गुलाबी और भागे का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत यानि मेहनत ज्यादा है भागे थोड़ा कमजोर है ब्रिशब राशी इस समय किसी नए कार्य की शुरुवात की संभावना बनी हुई है आपके लिए और ये कार्य फाइदे मंद रहने वाला है आपके स्वास्थ में आपकी सेहत में सुधार होता दिख रहा है और इस समय किसी छोटी यात्रा पर भी आप जा सकते हैं शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो रंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी मान सम्मान आपका बढ़ता जाएगा इस समय आपका चेंज ओफ प्लेस हो सकता है स्थान परिवर्तन हो सकता है और इस समय आपका आर्थिक पक्षुभी मजबूत होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो होगा हरा और भागे का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत यानि काफी उत्तम भाग्य आपके साथ दिखाई दे रहा है तो देखे तीन राष्टियों के बारे में हमने जान लिया है आगे भी वांकी राष्टियों की हम बात करेंगे लेकिन उसके पहले अहोई अश्टमी व्रत के बारे में आज हम आपको जानकारी दे रहे हैं पंडिच जी ने व्रत की महिमा तो आपको बता दी लेकिन देखे उपवास रखनी के भी अलग-अलग तरीके होते हैं तो पंडिच जी अहोई अश्टमी को लेकर अगर हम बात करें इस दिन कैसे उपवास रख सकते हैं क्या विधिविधान हो अब ये जानते हैं कि अहोई अश्टमी का उपवास कैसे रखते हैं, पूजा कैसे करते हैं प्राता काल स्नान करके अहोई की पूजा का संकल्प लिया जाता है और ये उपवास रखते हैं सूर्योदय से चंद्रोदय तक यानि सूर्य उगने से उपवास शुरू होता है और जब चंद्रमा निकल जाता है रात में आकाश में तब ये उपवास समाप्त होता है इसके लिए अहोई माता क्या चित्र बनाया जाता है गेरू से या लाल रंग से दीवार पर बनाते हैं और सुर्यास्त के बाद तारे निकलने पर पूजा आरंभ की जाती है पूजा की सामगरी में एक चांदी या सफेद धातु की अहोई होती है चांदी की मोती की माला होती है जल से भरा हुआ कलश होता है दूद भात होता है हलवा और पुष्प दीप आदी रखा जाता है पहले जब शाम को तारे आकाश में निकल जाते हैं तो पहले अहोई माता को रोली पुष्प दीप अरपित किया जाता है उनकी पूजा की जाती है उसके बाद उन्हें दूद भात अर्पित किया जाता है फिर हाथ में गेहूं के साथ दाने और कुछ दक्षणा ले करके अहोई की कथा सुनी जाती है और कथा के बाद जो चांदी की मोती की माला है ये माताएं या महिलाएं अपने गले में पहन लेंगी और गेहूं के दाने और दक्षणा अपनी सासू मा को दे करके उनको आशिरवात देने के लिए कहेंगी और उनका आशिरवात लेंगी इसके बाद चंद्रमा को अर्ग दिया जाएगा फिर जाकर के महिलाएं अपने व्रत को समाप्त करेंगी और अपने व्रत का पारायन करेंगी भोजन ग्रहन करेंगी जो चान्दी की माला है ये अहोई से लेकर दीपावली की शाम तक माताएं अपने गले में पहनेंगी दीपावली की शाम को इसको निकालिए और जल के छीटे दे करके अगली अहोई अश्टमी तक सुरक्षित रख लीजिए यही तरीका होता है अहोई अश्टमी के पूजा विधान का नोट कर ले और अपना सवाल हम तक पहुँचाएं पंडित जी उसका उपाई आप तक पहुँचाएंगे अब आगे बढ़ते हुए पंडित जी से हम करक सिंग और कन्या राशी का जान लेते हैं दैनिक राशीफर बात करते हैं करकराशी की आपकी मानसिक चिंटाएं दूर होने का समय आ गया है और आपकी मानसिक चिंटाएं धीरे धीरे समाब्त होंगी इस समय विवा के मामलों में आपके तेजी आती हुई दिखाई दे रही है और अगर करियर में कोई परिवर्तन करना चाहते हैं तो करियर में परिवर्तन की स्थिती बनी हुई है शुबरंग है आपका नारंगी और भाग्य का मीटर है आपके पास 90 प्रतिशक्त यानि सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंग राशी स्वास्तिका बहुत ध्यान रखिये इस समय पैसा गिर सकता है नुक्सान हो सकता है चोरी हो सकता है धन हानी से बचाव करिये और भग्वान को पीले फूल अरपित करिये ताकि आपका गुडलक बढ़े आपके मुश्किले कम हो जाएं शुबरंग होगा आपका लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत यानि मेहनत ज्यादा है भाग्य थोड़ा कम है कर्ण्याराशी आपकी तमाम मानसिक चंताएं दूर होती दिखाई दे रही हैं और इस समय धन लाब के सुन्दर योग भी आपके लिए बने हुए हैं इस समय आपकी दौर भाग भी बढ़ती हुई दिख रही है शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो होगा हरा और भागी का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत यानि कुल मिला जुलाकर मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है बिलकुल तो भागी फल छे राश्यों का हमने जान लिया है बागी की छे राश्यों के बारे में भी आगे बात करेंगे लेकिन अहोई अश्टमी व्रत के बारे में आज पंडित जी से हम जानकारी ले रहे हैं कुछ उबाई भी पूछ रहे हैं कुछ तरीके भी पूछ रहे हैं बिल्कुल जैसा सुनीता ने कहा कि अहोई का जो पर्व है वो संतान के स्वास्थ्य, आयू, उन्नती और सफलता के लिए रखा जाता है ऐसे में संतान की उन्नती के लिए अगर आप अलग से कोई विशेश उपाय करना चाहें तो माताएं क्या करेंगी? अहोई माता की जब आप पूजा करेंगी अहोई अश्टमी की शाम को तो पूजा के दोरान दूद भात और लाल फूल अर्पित करेंगी इसके बाद लाल फूल हाथ में ले करके संतान के करियर और सिक्षा की प्राथना करेंगी संतान को अपने हाथों से दूद भात खिलाईएगा ये दूद भात जो आपने अर्पित किया है ये खीर नहीं है चावल अलग बनेगा और दूद अलग से गरम किया जाएगा फिर दोनों को मिलाये जाएगा ये दूद भात अहोई माता को अर्पित करने के बाद अपनी हाथों से अपने संतान को खिलाईए और फिर जो लाल फूल आपने अर्पित किया था ये अपनी संतान के हाथों में दे दे और उससे कहें कि इस फूल को अपनी अलमारी में, अपनी टेबल के दराज में, अपनी किताबों में सुरक्षित रख ले अगले अहोई अश्टमी तक ये उपाय करने से आपकी संतान का भाग्य पक्ष बेहतर होगा और आपकी संतान जीवन में ज़्यादा उन्नती और ज़्यादा तरक्की कर पाएगी तो ये बेहत आसान और बहुत सुन्दर सा उपाय पंडित जी ने बताया है, जरूर इसको अपनाएँ अब आगे बढ़ते हैं और अगली तीन राशी, यानि कि तुला, वृष्चिक और धनू राशी की दैनिक राशी फल के बारे में पंडित जीज से जानते हैं बात कर लेते हैं तुला राशी की धन की स्थिती में आपके लगातार सुधार होता दिख रहा है इस समय आपको संपत्ति का प्रॉपर्टी का फायदा भी हो सकता है और इस समय आपका मान सम्मान बढ़ेगा आपकी पद प्रॉतिष्था बढ़ेगी ये संभावना बने हुई है शुबरंग आपका पीला होगा और भागी का मीटर आपको नंबर दे रहा है काफी अच्छा आपका प्रॉतिषत है भागी का 80 प्रॉतिषत ब्रिश्चिक राशी करियर में सुधार होता दिख रहा है आपके लिए कोई बड़ी समस्या इस समय आपकी हल होगी हो सकता है किसी यात्रा पर आकस्मिक रूप से आपको जाना पड़े शुबरंग आपका नीला होगा और भागी का मीटर आपको नंबर दे रहा है आपके साथ बना रहेगा धनुराशी स्वास्टे का बहुत ध्यान दखिये इस समय धन के हानी से बचाव करिये और अगर आप चाते हैं कि आपकी मुश्किलें कम हो आपका गुड़लक बढ़े तो केले का दान कर दीजिएगा शुबरंग होगा सुनहरा और भागे का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भागे थोड़ा कम होगा चलिए तो थोड़ी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी लेकिन धल जरूर मिलेगा चलिए अब आगे पढ़ते हुए पंडित जी से हम आज के सवाल के बारे में जान लेते हैं कि सवाल कहां से आया है और पंडित जी उसके लिए कुछ उपाए भी नर्मदा जी ने हमें प्रश्ण लिखा है बिहार से लिखती है पटना से अपनी पुत्री के बारे में जानना चाती है इनकी पुत्री की जन्द तारीख है 12 अक्टूबर 1990 जन्द का समय है शाम को 6 बच के 40 मिनट और जन्द का स्थान है पुत्री का पटना ये पूछ रही है पुत्री का विवाह कब होगा वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा और क्या पुत्री के विदेश में सेटिल होने के योग बनते हैं देखे नर्मदाजी आपकी पुत्री की जो कुंडली है उसके हिसाब से आपकी बिटिया का विवाह 2022 के आखरी में होने की संभावना बन रही है 2022 के आखरी में इनका विवाह लिष्चित रूप से हो जाएगा ये इनका विवाह इनकी अपनी इक्षा से होगा जिसमें आप लोगों की सहमती होगी वैवाहिक जीवन आपकी बेटी का ठीक दिख रहा है विदेश में रहेंगी तो जरूर लंबे समय तक 2 साल, 4 साल, 5 साल लेकिन विदेश में परमानेंटली सेटिल होने के योग इस कुंडली में नहीं बनते हैं यानि सेटिल्मेंट की संभावनाएं नहीं है अब आपकी बिटिया का विवाज जल्दी हो, अच्छा हो, वैवाहिक जीवन ठीक रहे इसके लिए इनको एक ओपल बनवा करके पहना दे लगभग 10-12 रत्ती का ओपल चांदी की अंगूठी में, दाहिने हाथ की तरजनी उंगली में शुक्रवार की शाम को ओपल पहनाने से लाब होगा चलिए हम उम्मीद करते हैं कि इस उपाय से आपको तुरंत फायदा होगा आगे बढ़ते हुए हम कुछी देर में आप तक एक महा उपाय पहुचाएंगे लेकिन उसके पहले मकर, कुम्प और मीन राशी ये आखिर की तीन राशियां बची हैं तो इसके भागेफल की भी कर लेते हैं बात पंडित जी से ज़्यादा जानकारी लेंगे बात कर लेते हैं मकर राशी की आपके कारोबार में सुधार होने की अच्छी संभावनाएं हैं व्यापार की स्थितियां बहतर होंगी इस समय आपको उपहार की प्राप्ती भी होगी उपहार प्राप्ती के योग बने हुए हैं अगर आप अविवाहित हैं तो इस समय निश्चित रूप से आपका विवाह तै हो सकता है शुबरंग होगा आपका बैंगनी और भागे का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्राशी अपनी जिम्मेदारियों को ठीक से निभाना ही आपके लिए बहतर होगा उसमें लापरवाही मत करिये राहत की बात ये है कि धन की स्थितियां आपके लिए ठीक बनी रहेंगी और सिक्षा प्रतियोगिता के मामले में आपको सफलता की प्राप्ती होगी शुबरंग होगा आपका क्रीम और भागे का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे फाइदा उतना ही जादा होगा मीन राशी धन लाब के बेहतरीन योग बने हुए हैं और स्वास्त की समस्याओं में भी इस समय सुधार होगा आपके जो रुके हुए काम हैं ये तमाम रुके हुए काम भी इस समय पूरे होंगे शुबरंग होगा आपका गुलाबी और भागे का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है तो दैनिक राशिफल हमने जान लिया है 12 की 12 राशियों का अब आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं उन लोगों के बारे में जिनका 28 अक्टूबर को जन्म दिन है सबसे पहले आपको जन्म दिन की बहुत बहुत शुब कामना है हम उम्मीद करते हैं कि आपकी जितनी मनों कामना हैं वो पूरी हो लेकिन आपका भाग्य क्या कहता है कुंडली क्या कहती है ये ज़रा पंडित जी से जान ले पंडित जी जिन लोगों का जन दिन 28 अक्टूबर को है उन्हें हम सबकी तरफ से जन दिन की हारदिक्षुप कामना है आने वाले वर्ष में सबसे बढ़िया बात ये है कि आपके स्वास्त की स्थिती में सुधार होगा करियर भी अच्छा होगा और कर्ज की समस्या से भी आपको राहत मिलेगी अगर आप अविवाहित हैं तो इस वर्ष अविवाहितों का विवाह भी हो सकता है लेकिन इस साल जो आपके घर के बड़े बुजर्ग है आपके माता-पिता हैं, दारा-दादी हैं जो घर के बड़े बुजर्ग हैं उनके स्वास्ते का ध्यान बनाए रखना जरूरी होगा क्या करेंगे पूरे साल भर भगवान सूरी को अगर आप जल अर्पित करें तो आपके लिए बहुत शुब होगा ये वर्ष आपके लिए और भी अच्छा रहेगा बिल्कुल तो इस उपाय को आप जरूर अपनाए उम्मीद करते हैं कि न सर्फ आज आपके जन्म दिन का दिन बल्कि पूरा साल यहीं सुख में बीते वसे पंडित जी महा उपाय की बारी आ गई है तो कौन सा है वो अचूक उपाय जो तवाम मनों कामनाओं को दूर करेगा और मन की मुरादों को पूरा कर देगा आपकी कोई भी परिक्षा है चाहे वो छूटी है चाहे वो बड़ी है आप परिक्षा में सफलता पाना चाहते हैं क्या उपाय करें ये उपाय करिएगा जिस दिन आपको परिक्षा देनी हो तो ये उपाय तुरंत इफेक्टिव होगा जिस दिन परिक्षा है उस दिन सुबह सुबह 108 बार गायत्री मंत्र पढ़ लीजिएगा नहीं पढ़ पाते सुन लीजिएगा उस दिन भगवान गडेश को दूरवा यानि दूब घास अरपित कर दीजेगा और जब आप परिक्षा में जाएंगे या परिक्षा में बैठेंगे तो वो दूरवा जो भगवान गडेश को अरपित की थी इसको अपने बैग में, अपने जेब में, अपने बॉक्स में रख करके ले जाईएगा जिस दिन आपकी परिक्षा है, उसी दिन ये प्रियोग करने से आपको परिक्षा में सफलता जरूर मिलेगी बहुत-बहुत शुक्रिया पंडित जी आपका इस जानकारी के लिए झाल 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 झाल